Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। वैसे तो कोई भी देश 100% इंडिपेंडेंट नहीं होता है, हम सभी को एक दूसरे की मदद की जरूरत होती है। लेकिन जिस तरीके से Pakistan ने अपने आप को चाइना को सौंप दिया है, हम ये कह सकते हैं कि Pakistan ऑलमोस्ट एक कॉलोनी बनता हुआ जा रहा है चाइना का। 2015 के अप्रैल के महीने में चाइना और Pakistan मिलके CPEC को साइन करते हैं, जिसके तहत चाइना Pakistan में लगभग 50 से लेके 55 प्रोजेक्ट्स को वो बनाता, जिसका कि आज के हिसाब से जो खर्च है वो कुछ 65 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स है। इस अमाउंट को आप सुन के समझ सकते हैं कि Pakistan के लिए ये अमाउंट कभी भी रीपे करना पॉसिबल है ही नहीं। और खास करके जब आप ये क्लेम करते हो कि ये देश आपका है तो उस देश में कुछ कंट्रीब्यूशन भी होता है आपका। लेकिन जिस तरीके से चाइना Pakistan में प्रोजेक्ट्स को बना रहा है, डेवलप कर रहा है, शायद ही कोई पाकिस्तानी ये क्लेम कर पाएगा कि Pakistan उनका देश है। अगर मैं इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो ये प्रोजेक्ट जितना ही फेल होगा उतना ही ज्यादा अच्छा है, और इस चीज से पर्सनली मैं भी सहमत हूं, क्योंकि चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर यानी कि जो CPEC है वो Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर से पास हो रहा है, जो कि भारत का एक इंटीग्रल पार्ट है। तो इस लिहाज से भी मैं बहुत ही खुले शब्दों में ये कह रहा हूं कि ये प्रोजेक्ट अगर फेल कर जाएगा तो ये इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि Pakistan के डेवलपमेंट में वहां के लोगों का कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं है या सरकार अपने लोगों का ध्यान नहीं रखती है। एज ए रिजल्ट ये हो रहा है कि जहां जहां से चाइना और Pakistan के बीच में CPEC साइन हुआ है, पॉसिबली हर एरिया में चाइना के जो इंजीनियर्स हैं या जो वर्कर्स हैं उनके ऊपर लगातार अटैक किया जा रहा है। रिसेंट अटैक में चाइना के 5 इंजीनियर को मार दिया जाता है। आज हम इसी के बारे में जानेंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये कोई पहली बार नहीं हुआ कि जब चाइना के इंजीनियर्स या उनके वर्कर्स के ऊपर टारगेटेड तरीके से अटैक किया गया है। अभी जो रिसेंट अटैक किया गया है आप वो देख सकते हैं, वो यहाँ पे किया गया है, यानी कि धासु हाइड्रो, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के पास किया गया है। उसके बाद बहुत बड़ा एक हिस्सा जो चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर का है वो लगभग कुछ यहाँ से गुजरता है, यानी कि वो गिलगित बल्टिस्तान से गुजरता है, जो कि भारत का एक इंटीग्रल पार्ट है। तो इस लिहाज से भी अगर चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर अगर फेल कर जाता है तो वो हमारे हिसाब से बहुत ही अच्छी बात रहेगी, क्योंकि जियोपॉलिटिक्स में हर वो काम अच्छा होता है जिस काम से आपके देश को बेनिफिट मिलता है या पहुंच सकता है। हालांकि ऑन अ पर्सनल नोट मैं कभी भी किसी भी तरीके का कोई वायलेंस को मैं प्रमोट नहीं करता हूं, ना ही तो मैं सपोर्ट करता हूं। लेकिन जिस तरीके से जब से Pakistan भारत से अलग हुआ तब से टेररिज्म को Pakistan बहुत ही अच्छी तरीके से अपने देश में प्रमोट किया है। एज अ रिजल्ट क्या हुआ है कि Pakistan में बहुत सारे ऐसे फ्रैक्शंस हो गए हैं जो कि एक अपना ग्रुप क्रिएट कर लिए हैं और सभी को Pakistan के पॉलिटिक्स में हिस्सा चाहिए। रिसेंट जो अटैक किया गया है जिसमें कि चाइना के पाँच इंजीनियर्स को टारगेट किया गया है। हालाँकि ये जो आंकड़े हैं ये आगे बढ़ भी सकते हैं, लेकिन एग्जैक्टली Pakistan ना ही तो चाइना ने इसके बारे में ज़्यादा डिटेल तरीके से बताया। पॉसिबिलिटी ये भी है कि अगर पाँच Chinese engineers मारे गए हैं तो बहुत सारे जख्मी भी हुए होंगे और एग्जैक्टली ये कह पाना मुश्किल है कि जो इंजीनियर्स थे उनको रिप्लेस करना क्या इतना आसान रहेगा, तो शायद थोड़ा मुश्किल है कि सेम कैपेबिलिटीज के जो इंजीनियर्स हैं उनको रिप्लेस करना इतना आसान रहेगा। और उसके बाद कहीं ना कहीं जिस तरीके का जो रेगुलर अटैक किए जा रहे हैं इससे कहीं ना कहीं जो Chinese नेशनल्स हैं या जो इंजीनियर्स हैं उनके अंदर डर बैठ जाएगा। अब क्योंकि Chinese engineers के ऊपर लगातार अटैक किए जा रहे हैं, उनके सिटीजन्स के ऊपर अटैक किए जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जो चाइना है वो काफी खफा है Pakistan से और जो भी उनके बीच में एक हाई लेवल मीटिंग्स हो सकते थे उसको ऑर्गेनाइज किया गया। और चाइना के द्वारा बहुत स्पष्ट शब्दों में ये कहा गया है कि वो ये चाहते हैं कि जिसने अटैक किया उसको पनिश किया जाए ताकि इस तरीके का जो incident है वो दोबारा ना दोहराए। एक वीक के अंदर तीन मेजर अटैक्स हुए हैं। एक अटैक तो प्रॉपर ग्वादर पोर्ट के जो कॉम्प्लेक्स था उसमें हुआ और उसके पहले भी एक अटैक हुए थे और जितने भी जो अटैक्स हुए हैं ये काफी हाई इंटेंसिटी के अटैक हैं। अब प्रॉपर जो ग्वादर पोर्ट है ये पड़ जाता है Pakistan के बलूचिस्तान प्रोविंस में। अब Pakistan के जो बलूचिस्तान प्रोविंस है ये Pakistan का सबसे बड़ा एरिया है और ग्वादर पोर्ट का स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस काफी हो जाता है। वैसे तो बलूचिस्तान प्रोविंस काफी मिनरल रिच है, लेकिन यहाँ के लोग जो है as compare to rest of Pakistan वो ज्यादा गरीब हैं। और Pakistan के जो पॉलिटिक्स है या उनके आर्मी है वहां पे जो बलूची लोग हैं उनका कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं है। तो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि Pakistan या चाइना इन्वेस्टमेंट या डेवलपमेंट करना चाहता है बलूचिस्तान में सिर्फ और सिर्फ अपने मतलब के लिए, सिर्फ और सिर्फ अपने मकसद के लिए। बहुत सारे देश भारत में भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, अलग-अलग फील्ड में भारत भी इन्वेस्टमेंट करता है, लेकिन जिस हिसाब से चाइना इन्वेस्टमेंट कर रहा है Pakistan में, यहाँ पे कहीं से भी कोऑपरेशन नहीं होता है। कहने का मतलब है कि कहीं पे भी हो तो वहां पे एक बैलेंस एक्ट होना बेहद जरूरी है। तभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मेक इन इंडिया इनिशिएटिव लाए। इसके तहत क्या है कि जो भी हमारे देश के कंपनीज रहेंगे उनके साथ जो बाहरी कंपनीज है उनको कोलैबोरेट करना पड़ेगा, ताकि जो हमारे कंपनीज है उनके साथ भी या उनके पास भी फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस रहे उतने बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स पे काम करने के लिए। अब सेम अटैक 2021 के जुलाई के महीने में हुआ था, जहां पे नौ Chinese engineers मारे गए थे और चार Pakistan के लोकल थे। तो इन अ वे हम कह सकते हैं कि रेगुलर इंटरवल में Pakistan में Chinese engineers के ऊपर अटैक किए जा रहे हैं और इसके पीछे की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है वो सिर्फ और सिर्फ Pakistan की ही बनती है, क्योंकि बहुत सालों तक Pakistan ने अपने देश में टेररिज्म को पाला और वहां के जो लोकल सिविलियंस हैं उनको रेडिकलाइज कर दिया गया। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि Pakistan में जो लोकल लोग हैं वो अब इतना ज्यादा रेडिकलाइज हो गए हैं कि उनको संभाल पाना बेहद मुश्किल है। बहुत सारे रिपोर्ट्स ऐसे भी आए हैं जहां पे चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर के बारे में ये बताया जा रहा है कि जो लोकल मजदूर भी हैं वो भी चाइना से इंपोर्ट किए गए हैं। यानी कि जब चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर जब साइन हो रहा था या इनफैक्ट साइन होने के बाद भी 2015 के बाद भी ये कहा गया था कि जो मजदूर होंगे वो लोकल होंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो ऐसे छोटे बड़े बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिसको कि देखते हुए जो Pakistan के कॉमन सिविलियंस हैं वो काफी खफा हैं अपने सरकार से, और एज अ रिजल्ट उनके पास और कोई दूसरा रास्ता नहीं रह जाता है प्रोजेक्ट को रोकने का अदर देन कि उन पे वो अटैक करे। अगेन मैं हालांकि किसी भी तरीके से वायलेंस को सपोर्ट नहीं करता हूं, लेकिन अगर कोई भी देश बरसों तक टेररिस्ट को पालेगा तो कहीं ना कहीं उसका जो अंजाम है वो उसी देश को भुगतना पड़ेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.